बहुत जल्दी पतले होना चाहते हैं और सुन्दर होना चाहते हैं और कोई side effect नहीं आज कल ये एक तो पेट छोटा कराने वाली surgery करते हैं तो बाव लोग लाख रुपे क्यों देते हैं और उसमें life threatening भी होती है पेट छोटा कर देते हैं कुंसी surgery बोलते हैं बेरियाटिक surgery फिर एक लाइपो सेक्षन होता है खींसते हैं फैट को क्यों इन चक्रों में पढ़ते हो सुबह से शाम तक लोकी का जूस खाओ लोकी की सबजी खाओ लोकी का सूप पीओ और थोड़ा बहुत चेंज करना हो तो मूंग का ले लो आप एक मैने तक लोकी कलप कर लो और अश्वगंदा के पत्ते खालो साथ में एक मैने में आपका 25-30 किलो वजन कम हो जाए गर दो मैने में 40-50 किलो वजन कम हो जाए कि सुले मोटी-मोटी बहनों फुर भबब मिलेंगी कहां ए मया मोटी मया सुले तेरा आज से सारा खाना बन खाली लोकी का जूस लोकी की सबजी खाएगी और चेंज करना हो तो मूं छिलके वाली बस मूं का सूप या अंकुरित मूं थोड़ा भोद ले लिया बस और बहुत ही ज़्यादा किसी खाने का ऐसा पागल पंसा हो जैसे कहते हैं तलब सी उठती है तो फिर एक अपनी खिचड़ी आती है आश्रम की पुष्टा अधलिया बोलते हैं उसमें मूं चावल बाजरा उसके अंदर तिल और वो थोड़ा जबाइन तो थोड़ा डालते हैं तो पांसो ग्राम गेहूं पांसो ग्राम मौंग पांसो ग्राम चावल पांसो ग्राम बादरा चार अनाज होते हैं उसके अंदर ऐसे हम बनाते हैं यह यही रिश्यो होता है वो खिचड़ी खाली बस एक आधी कटोरी बस और ये योगा भ्यास दो मैंने बताए उसको करना एक मेने में आपका 25 से 30 किलो वजन कम और दो मेने में आपका पूरा वेट बैलेंस फिर एक बार कंट्रोल होने के बाद तो फिर लाइन पर आ जाएगी ने गाड़ी आपको कहीं पर भी एक तो यह यह निपड़ेंगे जो धारियां पड़ जाती है जुर्यां पड़ जाती है चमड़ी लटक जाती है यह कुछ नहीं होगा चमड़ी पूरी टाइट रहेगी माने सुंदर भी बनोगे स्वस्थ भी बनोगे मुटापा भी कम होगा हड्डियां मुजबूत होंगी हीमोगलोबिन बढ़ेगा ने तो यह उपासादी करके जैसे आज कल कुछ लड़कियां शादी कराने के चकर में कुछ नहीं खाती चकर आकर की गेती रहती है और वो बिमारी हो जाती है फिर फिर बहुत तरह के उनकी सरीर में समस्थे हो जाती है उनका मसल स्वीक हो जाती हामलेस वेट लोस होना चाहिए